विटाइस वीडियो में हम डिसकुस करेंगे हमारे इंडिया के पहले एंपायर को साथ ही साथ हम देखेंगे कि इंडिया की हिस्ट्री में मौरिया इंडाइन डाइनस्टी का कितना इंपॉर्टन्ट रोल है चंदरगपते मारे की बात करें बिंदु साथ की बात करें या शोक की बात करें इन तीनों का ही इंडिया की हिस्ट्री में एक प्रॉमिनेंट रोल है जिसे इस चैप्टर में हम डिसकुस करेंगे अगर हम modern dynasty के बात करें तो बिटा यहां पर इंडिया की हिस्ट्री में एक नए एराकी बिगिनिंग होती है जो मारियाज होते हैं वो establish करते हैं first ever empire in the history of India इंडिया की हिस्ट्री में पहला सामिराज बनाने का श्रे मारियन्स को ही जाता है और मारियन डाइनस्टी की शुरुवात से ही इंडिया की हिस्ट्री में हम एक important change देखते हैं और यहां पर क्योंकि centralized authority बहुत ज़्यादा strong हो जाती है जब चंदरगपते मारे rule करेंगे तब भी विंदुसार rule करेंगे तब भी और अशोक rule करेंगे तब भी तो क्या होता है पीटा जो छोटे छोटे रूलर्स होते हैं वो इनकी ही rules regulations को follow करते हैं इनकी supremacy को acknowledge करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं unity की एक जलक भी दिखती है किसमें Morian Empire में इंडिया की unity की एक जलक भी दिखती है ठीके जो word semblance है उसका meaning होता है जलक तो हमारी country में unity को पहली बार हम देखते हैं कर अंडर Morian rule clear है इतनी बाते चलो बेटा अब हम sources की बात करेंगे कि भाई वो कौन से sources हैं जो हमें Morian dynasty, Morian empire के रिगार्थ में बताते हैं कि वहाँ पर rules कैसे थे, regulation कैसे थे, etc. ठीक है सारी information हमें कैसे मिली तो पहले हम लोग पढ़ेंगे archaeological sources को, archaeological sources में क्या आएंगे बेटा, rock addicts और pillar inscriptions बेटा, जो rock addicts हमें मिले हैं शोक के time के, जो pillar inscription हमें मिले हैं शोक के time के वो vital source है, information का, जिनके थूँ हम Morian's के रिगार्थ में बहुत कुछ जान पाते हैं तो पहला जो source है वो archaeological source है, जिसमें rock addicts, शिलाल लेक और pillar inscription बहुत जादा important हैं दूसरे आएंगे पिटा आपके literary sources, तो जो literary sources हैं वो भी भर-भर के available हैं जो हमें Morian's के रिगार्थ में information देते हैं कि जो Morian's rule कर रहे थे उस time इंडिया में कैसे rule कैसे regulation थे तो पहली जो book है वो एंडिका, एंडिका को लिखा किस ने था मेगस्थनीस में, मेगस्थनीस कहां से थे बिटा Greek ambassador थे जनें भेजा था सेलोकस ने, किस ने, सेलोकस ने, ये ambassador थे, भेजने वाले कौं थे, सेलोकस ने केटर किस के time में ये इंडिया में थे तो चंदरगुपत अमारे के time में ये इंडिया में थे चंदरगुपत के court मी, एंबिसिडर की तरह थे, मेगस्थनीस, जो इंडिया में रहे, इंडिया को जाना, समझा, और बहुत कुछ लिखा अपनी book इंडिका में, तो समझ में मगस्तिनीज कौन है चंदरकुपते मौरे में एमबेसेडर थे किसने इन एमबेसेडर बना के बेजा था तो बेजा था था सेलोकस निगेटर ने ठीक है दूसरा अगर हम दूसरे ग्रीक राइटर्स के बात करें तो उनको भी जब हम पढ़ते हैं क्योंकि यह जो इंडिका को किस ने लिखा है में किस तनीस में किस तनीस कौन थे एमसेडर थे किसके संलोकस नेगेटर के किसके कोट में रहते थे चंदरकुपते मौरे की कोट में रहते थे इनकी अलावा भी दूसरे ग्रीक रैटर्स हैं जिनको अगर हम पढ़ें तो हमें बहुत सारी information म और एंपायर वो हैं स्ट्राबो, प्लूटार्क, इस्ट्रा बिटा अब एक और इंपॉर्टेंट बुक को हम विस्कस करेंगे वो बुक है अर्थशास्त्र बिटा अगर आज लिटरल मीनिंग की बात करेंगे भाई आज अर्थशास्त्र का मतलब क्या होता है तो अर्थशास्त्र का मतलब होता है इकोनॉमिक्स, क्या होता है बिटा, इकोनॉमिक्स पर ये जो बुक है अर्थशास्त्र ये इकोनॉमिक्स के उपर नहीं है ये किसके उपर है, पॉलिटिक्स के उपर है politics के उपर it means एक राजा को कैसा होना चाहिए ठीक है राजा की duties क्या है फिर being a citizen citizens के duties क्या है उसके उपर लिखी गई है book अर्थशास्त्र economics की उपर नहीं लिखी गई है बिटा finance की उपर नहीं है ये book ये book का major focus क्या है politics, राजमीती राजा को कैसा होना चाहिए प्रजा को कैसा होना चाहिए treaties on state craft इसे क्या भी कह सकते है treaties on state craft ये शाशन चलाना भी एक कला है तो शाशन चलाने की कला की उपर जो book लिखी गई है उसे कहते हैं अर्थशास्त्र writer कौन थे इसके? पिटा भे दते इसका मेनिंग क्या होता है इंगलिश में से क्या बोते हैば इंगलिश में Economics बोलते है पर ये जो book अर्थशास्त्र से ये Economics के उपर नहीं लिखी गई है ये Politics के उपर है राजनीती के उपर है दूसरा इसे लिखने वाले कौन है बेटा अच्छानक की अच्छानक की को हम दो और नाम उसे जानते हैं वो है विश्नु गुपता रेकॉर्टे ले ये हमें इन्फोमेशन देती है कि भाया मौरियन्स का रूल कैसा था अड्मिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा था ये सब कुछ हमें अर्थशास को बढ़के पता चलता है अगर हम इसे रूल बुक भी कहेंगे ना तो उसमें भी कोई बुराई नहीं है ये रूल बुक की तरह भी ट्रीट की जा सकती है अचा इसमें बहुत सारी बातें जो लिखी गई हैं वो सप्लीमेंट करती है कि इसको बिटा उन इंफोमीशन को जो किसने प्रोवाइट की हमें मेगस्थनीस ने ठीक है अगर कोई बोले कि मेगस्थनीस ने जो कुछ लिखा है वो सही है यह कौन कैसे पता चलेगा हमें तो जब बेटा दो फुक्स एक ही तरीके की बात कर रही हूं एक इंग्यन राइटर ने लिखी है दूसरी ग्रीक राइटर ने लिखी है पर दोनों बात एक ही तरह की की कर है तो आपको समझ जाना चाहिए कि यह जो कुछ लिखा है वो सही लिखा हुआ है चले आगे चलो फिर बेटा एक राइटर और हैं जिन्हें हम किसके नाम से जानते हैं विशाक दत्ये ठीके विशाक दत्य का भी एक पॉलिटिकल ड्रामा है जिसका नाम है मुद्र राक्ष मुद्र राक्षाम किया है एक पॉलिटिकल ड्रामा है किस ने लिखा है तो विशाक दत्य ने एंट ने लिखा है ठीके वो हमें बताता है कि कैसे नंदड डाइनेस्टि का डिस्टॉक्षласт चंद्रगुप्ति मौर्यi जब modern dynasty को establish करेंगे modern empire को establish करेंगे तो उसके पहले मगत के ओपर कौन rule कर रहा होता है धनानद धनानद किस dynasty को belong करता है तो धनानद नंद dynasty को belong करता है तो जो नंद थे उनके destruction की कहान किस में लिखी गई है मुद्र राक्षस में लिखी गई है इसके राइटर को ने विशाक दत थे यह हमें inform करती है कि उस time में भया समाज कैसा था आरतिक इस्तिती कैसी थी political conditions कैसी थी ठीक है उस time में कैसी political, social, economic condition प्रवेल करती थी उसकी information हमें मिलती है मुद्र राक्षस से जिसके राइटर थे विशाक दत्य है बिटे में फिलो फिलो में विशाक दत्य बोला विशाक दत्य है विशाक दत्य है अब हम पिढ़ेंगे चंद्रगुप्ते मारे को इन्होंने रूल करना कभी start किया 321 में कब तक रूल किया 297 था चंद्रगुप्ते मारे ने रूल करना कभी start किया 321 में कब तक करते रहे 297 था ठीक है और यह बीसी है बीसी में आपको पता ही होगा कि काउंटिंग बाक्वर्ड चलती है फॉर्वर्ड नहीं चलती है बीसी स्टांस फॉर बिफोर क्राइस् आपको जो डेट्स मिलेंगी कैसी मिलेंगी बाक्वर्ड काउंटिंग में मिलेंगी ठीक है तबी तो रूल कब से start किया 321 से और कब तक करते रहे 297 है ना तो उल्टा चलता है चलो जिससे अगर मैं नरु इंद्रमूदी की बात करूं ते भहिया इन्होंने इंडिया में ऐ 24 थक और अब 24 में फिर से यह बन गए हैं तो कब तक चलेगा यह 29 थक आई बात समझ में तो पहली बार नरुज मोदी पीम बने 2014 में दूसरा कारेकाल स्टार्ट किया 2019 में तीसरा कारेकाल स्टार्ट किया 2024 में तो इन्हों फॉर्वर्ड चल रहे ना पर बीसी बिफोर क्राइस्ट जो कांटिंग चलती थी वो बैकपूर्ट चलती थी रूल करना 321 में स्टार्ट किया और रूल अंट कब वह 297 में होप इतना क्लियर हुआ होगा बिटा अब हम बात करेंगे मौरेन डाइनिस्टी के राइस की ठीक है तो मौरेन डाइनिस्टी का अधिक है यहाँ पर कौन चेंज होरे हैं बीटा रूलर पहले मगत पर रूल करते थे धनानद पर मौरेन के राइस के बाद यह मौरेन के आने से धनानंद की जुनंद्रडाइनिस्टी है वो हो जाती है खतम रूल करने लग जाते हैं चंद्रगुपते मौरे और इंडिया क हिस्ट्री में इसकी great consequences हमें देखने को मिलेंगी ठीक है फिर से सुनो मौरियन्स का उदय यह मारियन्स का जो राइज है वो इंडियन हिस्ट्री में महान परिणामों वाली एक राजनातिक घटना है घटना तो कैसी है पॉलिटिकल है पर इसके परिणाम हमें हर तरफ देखने को मिलेंगे यह उतनी ही रिमार्केबल है जितना captivating इनका फाउंडर ठीक है इस रिमार्केबल एंड एस captivating ऐस फाउंडर फिर से ध्यान से सुनों यह अपने संस्थापक क्योंकि मौरियन एंपायर के संस्थापक कौन थे फाउंडर कौन थे चंद्रगुपते मौरे तो यह अपने संस्थापक चंद्रगुपते की तरह ही उलेखनिये है रिमार्केबल है क्या अप्टिवेटिंग है अट्रेक्टिव है मनुरम है कि फिर से पूरा सुनने एक बार देखो अगर हम बात करें किसकी मगत में मौर है क्या मौरे अंका राइश इतना ही रिमारकेबल आगर इतना ही जितना इंका फांडर जो कही है चंद्रगुपते और चंद्रगुपते मारे को हम इतना रिमारकेबल इतना गाल कोई कि ज twentiesพ snatch कि यूकि इंहोंने इंडिया में एक नए एरा की बिगनिंग की यूनीटी याई इंडिया में इंपीरियल रूल का इस्टेबलिश्मेंट होता है देखो चंद्रगुप्ते मारे who assured a new era of unity and imperial रूल चंद्रगुप्ते मारे ने एकता और साही शाशन एकता और साही शाशन के एक नए यूग की शुरुआत की अगर हम background की बात करें अब हम पढ़ेंगे बिटा background को तो हम चंद्रगुप्ते की early life को discuss करें उसके पहले हम ये discuss करते हैं कि कैसे चंद्रगुप्ते मारे ने मारियन्स को एक formidable force बनाया ठीक है मारियन्स की जो आर्मी थी उससे बिटा जितने भी foreign invaders थे वो तक ड़ते थे तो कैसे इनों ने ये काम कर दिखाया पहले हम उसको discuss करेंगे फिर से ध्यान से सुनो हम चंद्रगुप्ते की early life को discuss करें उसके पहले हम ये समझने की कोशिश करेंगे ये जानने की कोशिश करेंगे कि भाई कैसे मौरे अपने आपको एक formidable force बना पाए इंडिया में ठीक है तो बिटा अगर हम अलेक्जेंडर को नहीं पढ़ेंगे तो चंद्रगुप्ते की history समझो हमने आदी पढ़ी है इसलिए हम अलेक्जेंडर को डिसकस करते हैं अलेक्जेंडर राजा हुआ करते थे कहां के मैसीडोनिया के उन्होंने इंडिया को इंवेट किया 326 BC में अलेक्जेंडर जो किंग थे मैसीडोनिया के उन्होंने इंडिया को कब इंवेट किया 326 BC में इनके जो कैमपेन थे उसकी वज़े से बहुत सारे जो नौर्थ वेस्ट इंडिया के किंडम्स थे वो डिस्लोकेट हुए, उनके राजाओं को इन्होंने हराया, ठीक है, तो एलेकसेंडर ने इंडिया को इन्वेट कप किया अबिटा 326 BC में, अबिटा एलेकसेंडर की अगर इन्वेस्ट इंडिया नौर्थ वेस्ट का अच्छा खासा एरिया अक्वायर कर लेते हैं, इस बुक में हमने शुरुआत में ही पड़ा कि जो मगद है, वो कहां पर एस्टन इंडिया में है, अगर बिटा आज करें तो जहां पर हमारा बिहार स्टेट है, उस बिहार स्टे इन्वेट करते हुए आ रहे हैं, और इस टाइम बिहार में मगद में किसका रूल है, तो मगद में रूल कर रही है, नंद डाइनस्टी, और नंद डाइनस्टी के कौन से रूलर रूल कर रहे हैं, तो वो है धनानंद, फिर से ध्यान जे सुनो, इंडिया के नॉर्थ वेस् करके के के अरिया को जिकते हुए आ रहे हैं, और उस टाइम में यहां पर रूल किसका है, नंद डाइनस्टी के धनानंद का, चलो, तो मगद अभी आपको समझ में आया है, मगद कहां पर है, इंडिया के इस्टन साइड में है, यह एक पावर्फुल स्टेट था, जब नॉ किसके ट्रिडिकल रूल से, नंद किंग, नंद किंग के अत्याचारों से, और नंद किंग भी कौन थे, धनानंद, धनानंद के अत्याचारों से भयंकर परिशान थे, कौन मगद के लो, तो एक तरफ तो हमारा नॉर्थ वेस्ट प्रॉब्लम झेल रहा है, वह या फॉरेन से, दूसी तरफ हम देखने हैं कि हमारे इस्टन पार्क में एक रूलर हुआ, जो कि बहुती क्रूवल था, जो ट्रिडिकल रूल चला रहा था अपनी प्रजा के उपर, तो वहां पर प्रजा किस से परिशान्ती धनानंद से परिशान्ती, आम्ड कॉन्फलिक्ट वास्ट उनली वे टू शेक ओफ दा योक ओफ फॉरिंड रूल और पिटा फॉरिंड रूल अप अलेक्जंडर तो प्रीक के थे ना, तो उनको थो हमें इन्या में आने नहीं देना है, तो क्या करना पड़ेगा, तो आम्ड रिबैलियन, आम्ड कॉन्फेक्ट होना बहुत जरूरी और यहां पर एक दूसरी चीज भी बहुत जरूरी थी, वो थी नंद डाइनिस्टी का खतम होना, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे, इतना ओपरेसिव था ना, धनानंद की लोगों को समझ में नहीं आ रहा था, जीएं की मरें, तो धनानंद से चुटकारा भ चलो फिर से, देख लो एक बाई, आम्रेवेलियन अकेला तरीका था, जो शेक आफ कर सकता है, फॉरेंड रूल को स्टार्ट होने से, इन्या में फॉरेंड रूल को अगर वहीं के वहीं रोकना है, जो इंपॉर्टन टेरिटरी उन्होंने एक्वायर कर ली, उन्हें भी वा हम चंद्रगुपते महरे की बात करें, तो इनकी अर्ली लाइफ, इनका पावर में आना, दोनों ही बहुत इंट्रेस्टिंग है, बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरी हैं की, अपनी लाइफ की भी, अगर हम बुद्धिस ट्रडीशन की मानें, तो बुद्धिस ट्रडीशन क हुआ करता था गोरकपुर यूपी से नेपाल तक का जो तराई रीजन है उसके बीच में कहीं प्रिपली वन हुआ करता था और फिर जो इनकी पापा हैं वो एक बार लड़ाई कर रहे होते हैं अपने नेबरिंग किंग्डम के रूलर से पहले तो राजाओं में लड़ाई हो और उन्हें मार दिया जाता है अब इस वज़े से चंद्रकुप्त की मम्मी होती है इस वज़े से मजबूर हो जाती है और बहुत ही गरीवी में अपना जीवन जीने लगती है इस आड़ डिवे चंद्रकुप्त मदर टू आ स्टेट पावर्टी बहुत ज्यादा परिशान एक गाऊं की चर्वाहे ने गोध ले लिया किसको चंद्रकुप्त को तो क्या यतनी बाते समझ में आगई चंद्रकुप्त की पापा की होती हाद एक बैटल में उन्हें मार दिया जाता है जिसके वज़े चंद्रकुपत की मम्मी बहुती पावर्टी में पावर्टी की अब ये बहुत ही लॉन ब्रामिन है अच्छा ये एक बार धनानंद के कोट में जाते हूं धनानंद से बात करते हैं कि देखो फॉरेन इंवेडर इंडिया की तरफ आई रहे हैं अगर हमने अभी कुछ कड़े कदम नहीं उठाए तो हो सकता है ये इंवेडर इंडिया में आ लेक सकता तो वह क्या फॉरेन इंवेडर वह तो इंडिया में नहीं आएगा तो अपना काम करो इस तरह की से वह बहुत ज्यादा युमिलियेट कर देते हैं कि इसको चंद्रगुप्त कर लेको तो जो कोटिल है वह एक ब्रामिन है जिनकी बेज़िती बहुत ज्यादा कर र जिनकी शिखा जो चोटी ब्रामिन रखते हैं पीछ आप लोगों ने देखा होगा इसको बोलते हैं शिखा तो यह शिखा को पकड़कर उनको बहार निकाल दिया जाता है इससे बड़ा युमिलियेशन ब्रामिन के लिए कोई भी नहीं होगा तो इस वज़े से बहुत ज़ तो यह ही है वह वालक जो मेरा काम कर सकता है तो वहीं से चंद्रगुप्त को अपनी साथ ले जाते हैं और उनको पूरा एजुकीशन सब कुछ सिखा देते हैं कौन कौटल किसको चंद्रगुप्त को देखकर कौटल को विश्वास जागता है यह लड़का बड़ा हो के कुछ करेगा यह मेरे काम का बच्चा है तो उसको ले जाते हैं अंटो खेम अंडरेस टुटिलेज टुटिलेज का मतलब क्या होता है जाती है चंद्रगुप्त की और ट्रेनिंग देते कौने कौटल यह वार्फियर मतलब युद्ध सिखाया जाता है उन्हें पॉलिटी मतलब राजनीती सिखाते हैं स्टेट क्राफ्ट एक राज्य को कैसे चलाना है यह सिखा देते हैं सब कुछ कौटल किसको की ट्रेनिंग दाट फिट्ट डा कि इस तरीके से अब चंद्रगुप्त को तियार किया जा रहा था कि बहीं आने वाले किसी बड़े किंग्नम का रूलर कौन ही बनेगा चंद्रगुप्त और क्यों कि को बरबाद करना था किसको नंद्र डाइनिस्टी को तो यह बात पक्क और इस्टन पार्थ में वेस्टन पार्थ में फॉर इन्वेजन इस्टन पार्थ में नंद का क्रुवल रूड यह तून्हीं सिचुएशन ऐसी थी जिसका एडवांटेज लेने के लिए कोई उधार ही बैठा था और हो था चंद्रगुपते और उसके पीछे बाकिंग ती कि इसकी कोटल लेखी तो अब यह जो पॉलिटिकल टर्मॉइल है इसका एडवांटेज कौन लेते हैं चंद्रगुपते लेंगे अब यह पॉलिटिकल टर्मॉइल की सिचुएशन किसकी वज़े से आई एलेक्जंडर की इन्वेजन की वज़े से आई और साथी साथ मगदिय लेते हैं नंद को और रूलर बन जाते हैं 321 BC में मगद्र को मिलेकर एक अन्यारूलर देशते में चंद्रगुपते मारे मगद के अजवे आनका की पॉरी हो जाती है तो किसी भी राजा के रूल करने के पीछे बहुत बड़ा सपोर्ट होता है उसकी प्रजा का प्रजा उसके साथ है तो राजा निरंतर अच्छे से रूल करता रहेगा नहीं तो बहुत मुश्किल आएगी उसको तो यहाँ पर चंद्रकपते मारे क्योंकि एक समझदार थे एक लोन्ड मैन उनकी साथ तो नहीं यह पता था कि पहले अपनी प्रजा को साटिस्फाय करना है उनके वेलफियर के लिए काम करना है उनकी साथ एक कनेक बनाना है तो पहले तो मगद में ये काम करने का काम किया किसमें चंद्रकपते मारे ने कि लोगों के साथ कनेक्शन जाएगा तो यहां पर एक गुस्ता देखने को मिलेगा किसकी साइट से सैलिकुस निकेटर की साइट से जो ग्रीक चनरल थे एलेकसंडर के कब 305 बीसी में अब जब ग्रीक गवर्नर को बेटा तुम हरा रहे हो तो जो उसकी बाकिंग में खड़ा सेलिकुस निकेटर हो तो त एरिया चंद्रगुप्त ने अपने कंट्रोल में ले लिया था तो वार तो होनी थी बैटल तो होनी थी तो बैटल हुए किस-किस के बीच में सेलिकुस और चंद्रगुप्त के बीच में यहां पर सेलिकुस की होती है हार और सेलिकुस के पास कोई आप्शन नहीं बसता उस चोड़ना पड़ता है एस्टन अफगानिस्तान साथी साथ बलुचिस्तान और वह एरिया जो उसने अक्वाइर कर रखा था इंडस्ट वर यह साइट में वह भी उसको चंद्रकॉपत को देना पड़ता है एन एंबसीडर ऑफ सेलुकस और सेलुकस के एंबसीडर जिनका नाम होता है मेगस्तनीस जिन्होंने लिखी थी वो किंडिका वो रहने लगते हैं चंद्रकॉपत मारे के कोट में जो मौर्यन एंपाइर है जब चंद्रकॉपत है रूल कर रहते तब बहुत ही इंडिया है तो हम यहां की बात करें यहां पर ऑड़्ट किस से टच कर गया था पर्शी है ही ठीकिया और इस्ट में कहां तक था ये बिहार तक था को है और वैस्ट में कहां तक था सौरास्टर तक था यहां तक था और साउथ में नला्oe डिस्ट्रिक फ़ाशaches मेशूर यहां तक इतने बड़े एरिया को कंट्रोर िरही थे चंद्रगुप्तै ओ comedy a बीसी में हमने पहले ही बात की काउंटिंग बाकवर्ट चलती है जैन सूर्स के एकोडिंग जब चंद्रगुपते मारे की लाइफ का एंड हो रहा होता है अब जब उनको लगने लगता है कि यार आप कुछ बचा नहीं है जीवन में आप सब छोड़ देना चाहिए तो वह ज कर लेते हैं राजपार्ट छोड़ देते हैं तो उन्हें सक्सीट करते हैं कौन उनके बेटे बिंदु सार का 297 बीसी में ठीक है राजा बन गया है बिंदु सार चंद्रगुपते मारे ने जैनिज्ब कर लिया है बिंदु सार के फ्रेंड़ी रिलेशन रहे सालूसिट अफ सीरिया के साथ जिनका नाम था एंटियोकस ठीक है फिर से दिहान से सुनों जैन सोर्सिस के एकोरिंग चंद्रगुपते मारे एक टाइन के बाद जैनिज्ब कर लेते हैं और चंद्रगुपते मारे को सक्सीट करते हैं उनके अपने बेटे बिंदु सार का 297 बीसी में इनके बड़े फ्रेंडली रिलेशन्शिप रहते हैं सेलुसिट किंग कहां के सीरिया के साथ जिनका नाम होता है एंटियोकस वन और इसी के साथ साथ ये बहुत ज़्यादे सक्सेस्फुल होते हैं कि भाया एक एंपायर जितना बड़ा ही ने मिला था ये उतना बड़ा ही रखते हैं एक दू एरिया को और जीतके उसे बड़ा ही करते हैं पर बिटा ऐसा नहीं होता कि ऐसा कहा जाए कि बिंदू सारे थे बड़े एंपायर को समालने पा रहे थे और एंपायर में रिवोल्ट होने लगे ये वह ऐसा कुछ नहीं हुआ तो ये इनकी सेक्सेस थी एक रीजन था जिसका नाम था कलिंग वह इनके टूवर्ड्स होस्टेल था ही और यह कहां पर था इस्टन कोस्ट पर उड़ी सा आप लोग जानते ही हैं उड़ी सा इस एरिया के बात हो रहे हैं तो उड़ी सा अब तक इनके कंट्रोल में नहीं आ पाया था पढ़ेंगे किसको अशोक को तो अशोक ने रूल करना कब स्टार्ट किया 269 में कब तक रूल किया 232 BC तक रूल किया अशोक किसके बिटे थे बिंदू सार बिंदू सार किसके बिंदू सार के बाद रूल करने आए अशोक कुछ स्टोरियन्स का मानना है कि अशोक जितना मह महान राजा भारत इत्यास में कोई दूसरा नहीं हुआ कुछ इस्टोरियंस इन्हें महान राजाओं की तरह देखते हैं कि यह बहुत महान राजा थे अगर हम अर्ली लाइफ और अचीड्मिंट्स की बात करें तो बहुत सारा जो नौलेज हैं हमारा रिगारिंग इस्ट्री कि बात क्या क्या किया लोग कितना खुश थे अशोक ने कैसे बुद्धिजम को एंब्रेस किया कैसे कलिंग को जीता तो यह सारी इंफोमेशन तो हमें मिल जाती है इंस्क्रिप्शन के उपर जो कि एंग्रेव रॉक्स के उपर और पिलर्स के उपर पर उनकी अर्ली जो यह बताते हैं मिटा अगर हम लेटरेडी सोर्स एज के बात करें कि अशोक ने जिट्रौन लिया वह नाइन्टी-नाइड ब्रिदर को मार के लिया मतलब अपने नियान्वी भाईयों को मारने के बाद अशोक ने थ्रोन लिया अशप्ड करना मतलब कभजा लेना हड़ ल कि अशोक ने यूजर किया थ्रोन को थ्रोन को हर्पा अपने 99 बिदर्स को मारने के बाद पर इस्टॉरियन्स डिस्मिस करते हैं कि भाई यह तो एक्जागरेशन है कि नियानवे भाई हो सकते हैं कितनी शादी की होंगे इनके पापविंदु सार ने 99 बिदर्स पॉसिबल ही नहीं है कुछ इस्टॉरियन इस बात को बहुत अच्छे से मानते हैं कि भाई अशोक का राजा बनना इतना असान भी नहीं रहा होगा इतना स्मूथ अफेर भी नहीं था तो जो इस्टोरियन है जो इस बात को डिसकार्ट करते हैं कि 99 भाईयों को मार के 99 बदस को इस खुट करके अशोक राजा बने वो इस बात को completely डिसकार्ट करते हैं क्या थे एक्जगरेशन ऐसा हूई नहीं सकता पर यह इस बात को भी प्लीब करते हैं कि अशोक का जो लुक्सेशन हुआ उन्हें जो ताश मिला है ना वह जब राजा बने तो यह कि स्मूथ अफियर भी नहीं था कुछ ना कुछ कॉंपिकेशन थें अब हम कलिंग यह को पड़ेंगे पिटा तो क्लेंग वार कभवा टू-स हिएँ-व Almost अशौक कि में उर्ट बंगे to क्यों अशोग जीतना चाहते थे कलिंग को पहली बात तो कलिंग नंद रूलर्स के अंदर ही था पर क्योटिक सिचुएशन का फायदा उठाते हुए इन लोगों ने क्या किया अपने आपको इंडिपेंडेंडेंस घोशित कर लिया पहले यह थे मतलब नंद डाइनिस्टी के इंदर ही थे हैं बहुतर बने सिचुएशन आहीं है तो इसा लगता था लोगों क्योन अनले अपने आपको इंडिपेंडेंट राजा बनालिया को अपनी इंडिपेंडेंडेंस को खराइव Çaो दो बिलगता था जितना भी नंद को मारकर है हमारे कंट्रोल में आया है तो उसमें कलिंग भी हमारे पास आना चाहिए था जो कि नहीं आ पाया है तो अब उसे लेना मेरा करतव है दूसरा जो मेजर कॉस था कलिंग कॉंट को यह था मिलिट्री स्ट्रेंट आर्सी मजुमदार ये बात कहते हैं कि कलिंग की पॉपिलेशन बहुत ज़्यादा थी पॉपिलिस स्टेट था ठीक है एकोनॉमिकली कलिंग बहुत इंपॉर्टन था क्योंकि यह लैंड और सी रूट को कंट्रोल करता था जो साउथी स्टेशा की का कनेक्शन था किसके तरफ साउथी स्टेशिया अगर आपको जाना हो तो आपको कलिंग का कंट्रोल बहुत इंपॉर्टन था एकोनॉमिकली प्रॉस्पर था पॉपिलस था एक पावरफुल स्टेट था बहुत ही फाइस बेटल हुआ कलिंग के राजा और अशोक के बीच में बहुत सारी कोजैल्टीज हुई और इन कोजैल्टीज को आपको देना है देखना है कि बहुत कितने लोग मारे गए कितने लोग घायल हुए कितना ब्लडशिट हुआ तो आप अशोक के रॉक एडिक थोटीन को पड़े अब हम कलिंग वॉर के इंपक्ट को देखेंगे तो कलिंग वॉर के बाद अशोक बहुत ज़दे दुखी थे उनके अंदर पश्चताप की फीलिंग थी वो बहुत ज़दे दुख में डूप गए थे अक्टिंग अपॉन इस फीलिंग औफ रिमॉस शोरो दुख में पश्चताप में अशोक बिल्कुल त्याग देते हैं कि भाई या मैं अग्रिसिव वॉर तो करूंगा है नहीं अपने पूरा जीवन हमें वॉर नहीं करूंगा बिटा अशोक का वॉर को छोड़ देना अपनी तल्वार को वापस से मियान में रख लेना इस तल्वार इस वॉर्ट की हेल्प से यह तमिल कंट्रीज को और जीट सकते थे पर इन्हों ने ऐसा नहीं किया यह इंडिया की हिस्ट्री में एक यूनिक इविंट था या पूरी इंपीरियलिजम सामराज जिवादी के जो इतिहास से उसमें एक यूनिक इविंट था सामराज जिवादी क्या होता है पेटा जब एक चोटे एरिया पे बड़ा कोई रूलर जो ज्यादा पावरफुल रूलर होता है वो जब चोटे एरिया को अपने कंट्रोल में ले ले इंपीरियलिजम के इतिहास में एक अनौखा मौका था कि अशोग की इतनी पावरफुल आर्मी थी कि वो तमिलर रूइजन को भी पूरी पर जीत सकता था पर उसमें वार छोड़ दिया यह वह स्टेज थी अशोग की लाइफ की जहां उसे अब जीतना ही नहीं था और स्प जो होते हैं वह वुद्धिस्ट मॉंक बन जाते हैं और एजा मॉंक वह बहुत सारी होली प्लेसे को विजट करते हैं जो थी लाइफ से अनौद थी पहले यह पहुँछ थे बहुत गया में बाद बाद में जाते हैं लूंबिनी पार जो की बद्ध की वेर नींसेक्राइट इस बात को बताता है कि भी आशोक ने इस एरिया को विजट किया था तो ऐसा मांग जो अशोक होते हैं बहुत गया भी होता है पिर अलूमिनी पार्क जाते हैं जहां पर बुद्ध का जन्व हुआ होता है और वहां पर एक पिलर है अभी तक वह पिलर है और वह यह बताता है कि भाई यहां पर अशोक आये थे अबाव टू एंड हाफ यह अशोक रिमेंड आ ले डिसी प्लाय आफ्टर ही फॉर्मली जॉइंड बुद्धिस सांग और विक्षू तो उठाई साल बात प्रॉपर बुद्धिसंद के अशोक के धम की धम प्राक्वित वर्ड है संस्क्रित वर्ड धर्म के लिए हमने पहले यह देखा कि कलिंग वॉर में जो डेथ हुई जो डिस्ट्रक्शन वहां उसके बाद अशोक पश्चाताप से भरे हुए थे तो उन्होंने डिसाइड किया कि भाई आप दिक विजय की पॉलिशी को रिप्लेइस करेंगे और दुनिया को जीतेंगे किस से धर्म से धर्म विजय की बात उन्होंने की कॉन्क्वेस्ट भाई धर्म से जीतना था उन्होंने दुनिया को इन पिटागर हम बात करें अशोक के एड़िक की मतलब एक शिला लेक की तो उसमें ऐसे हमें भी कह सकते हैं अगर मैं बात करूं धर्म के नियमों की रिलीजिस पाइटी की धर्मिक शुद्धता की तो यह हमेशा इंपोर्टेंट प्लेस को होल्ड करती है पूरे मौरियन किंग्डम में बट वॉट वॉस धर्म को पढ़ेंगे की धर्म क्या है पर इसके पहले आप लोग यह जान गए होंगे तो इस बात का बहुत ध्यान रखें बिटा की जब मारे सामराज यह था जब मौरियन किंग्डम था तो धार्मिक धर्म परायन था जो लौस थे धर्म के रिलीजिस पाइटी के उन्हें बहुत इंपोर्टन प्लेस मिला हुआ था ठीक है कि यह जो वर्ड लिखा हुआ है नहीं रिलीजिस पाइटी इसका मतलब होता है धार्मिक धर्म परायन था दा लौ आप धर्म मतलब धर्म के जो नियम कानून है उसको एक important place मिला हुआ था Mauryan Kingdom में बिटा अब हम पढ़ेंगे धर्म क्या है तो धर्म synonym है किसका संस्क्राइब धर्म का जो virtue, morality, law, duty की बात करता है ठीक है किस किस की बात करता है virtue, morality, law और duty की बात करता है धर्म हम सब जानते हैं धर्म क्या होता है, it did not involve worship of goddess में भगवान की worship, भगवान की पूजा या किसी sacrifice की बात नहीं की गई है जबकि कि ये code of conduct है, code of morals है जिसको हर विक्ति को अपने जीवन में follow करना चाहिए, आप कितना पूजा पार्ट करते हो, आप कितने उपास रखते हो, इससे कोई मतलम नहीं है आप अपने जीवन में कितना ethical mode को adopt करते हो, कितने morally आप सही होते हो, उसके बात करता है कौन धर्म है, यहाँ पर धर्म पूजा पार्ट सो जुड़ा हुआ, नहीं है अप इन words के meaning जानेंगे तो आपको खुजी समझ में आजाएगा कि क्या कहना चाहर है, वर्चू का मतलब क्या होता है सदाचार, मतलब आपका जो आचार हो, मतलब आपका जो behavior हो, प्रॉपर हो, morality मतलब नैतिकता आपके अंदर हो, कानून हो, करतव्य हो, इन सारी चीजों क tenants of dham, dham बोले तो पता ही है, धर्म, tenants बोले तो सिद्धानत, अब हम धर्म की सिद्धानतों की बात करेंगे, दो धर्म, अशोक वांडेट टू इंस्टेला, spirit of tolerance, अशोक का धर्म से मतलब था कि आप शहें, चील बने, ठीक है, को existence की बात करें, साप में मिल जोड़के रहें non-violence, हिंसा ना करें, हिंसा आपके जीवन का एक important part हो, ये सारी चीज़ें अशोक इंस्टिल कराना चाहते हैं, लोगों के मन में धूद्धाम में, जो fundamental teenage थे, धम के, मतलब जो प्रमुक सिद्धानत है, वो पढ़ेंगे, ओवेदा elders, अपने बड़ों की बात सुनो, be kind to all, स हिंसा के path को follow करें, salvation possible तब ही हो पाएगा, जब आपके अंदर kindness होगी, morality होगी, आपका जीवन नेतिक मुल्यों से भरा होगा, आप लोगों के साथ kind रहेंगे, तब ही, आप मोक्ष को achieve कर पाएगे, अब spread कैसे किया, इस धर्म को अशोक ने, दुनिया तक कैसे पहलाया, तो धम महामात्य कहा गया, क्या कहा गया, धम महामात्य, was created to enforce the moral code and work for the welfare of the people, धम महामात्य का का काम था, लोगों के कल्यान के लिए काम करें, लोगों को moral code बताएं, सिब बताएं नहीं, उनसे enforce भी करवाएं, वो उस moral code को follow करें, अशोक खुद धम में यात्राएं की, अशोक ने अशोक ने मिशनरीज को दूसरी कंट्रीज में भी भेजा, जैसे श्रीरिया भेजा, एजिप्ट भेजा, पर उनने अपने बेटे महींद्र और अपनी बेटी संगमित्रा को सिलान भेजा, सिलान भुले तो श्रीलंका भेजा, धम को spread करने के लिए, तो अशोक तो खुद सिलान भुले तो आज का श्रीलंका, खाई के लिए धर्म को spread करने के लिए, सिवडेंट, I am ending this video here only if you have any doubt, any problem, do write in comment section